आज मैं आपको बताऊंगा एक एमनेस्टी स्कीन के बारे में जिसके तुरू गवर्मेंट प्लान कर रही है कि 35 लाक करोर रुपीज इतना पैसा जो बाहर ब्लाक मैनी के रूप में डिपॉसिट कर रखा है लोगों नहीं इंडिया से टैक्स बचाने के लिए वह वापिस इंडिया के पास आपाए ताकि इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व स्टॉंगर हों इंडिया में इंवेस्टमेंट्स आएं वगरा वगरा बहुत सारे फायदे हो और ये पैसा जैसे ही आप इंडिया में लाते हैं असेसीज क्यों उस पैसा को इंडिया में नहीं लाना चाहेंगे टाक्स लगेगा बहुत हैवी पेनल्टीज लगेंगी इंट्रेस्ट लगेगा प्रोसीक्यूशन हो सकता है जेल में डाले जा सकते हैं जिसके थू elephant bonds आपने शायद करम सोनी हो recent times में वो प्रपोज कर रहे हैं गवर्मेंट की बाहर से पैसा लाके elephant bonds में इन्वेस्ट करा जाए उसको कैसे use करा जाएगा tax कैसे करा जाएगा असेशी के लिए कैसे फाइदमन है, government के लिए कैसे फाइदमन है, इंडिया के लिए कैसे फाइदमन है, यह सब चीजे जल्दी से discuss करते हैं और थोड़ी सी कोशिश करते हैं कि हमें समझ आ पाई कि यह basically तरीगा क्या है जिसके तो government is amnesty scheme को successful बनाने की कोशिश कर सकती है स्कीम में सबसे पहली चीज मैंने मेंशन करी कि कितना money at stake है यानि कि कितना पैसा हो सकता है most favorable condition में government expect कर रही हो कि इंडिया के अंदर आ जाएगा उन्होंने कहा 500 billion US dollars which is 35 lakh करोर रूपीज अब ये इतना सारा पैसा वो क्या कहते हैं black money की तरह इंडिया के बाहर लोगोंने stash कर है क्यों पहले तो इंडिया में tax बचाया और क्योंकि इंडिया में ही अगर पैसा रखा जाता तो government की जो income tax authority है उसके लिए tap करना इस पैसे को detect करना असान होता तो लोगोंने अलग-अलग illegal means से इसी पैसे को इंडिया के बाहर पहुचा दिया और बाहर stash कर रखा है government कह रह स्कीम क्या है यह discuss करते हैं एक high level advisory group on trade policy जिसको HLAG भी बोला जाता है यह ministry of commerce and industry के अंदर fall करता है roughly 2018 के आसपास एक group बनाया गया था और उसको क्या बोला गया था कि इंडिया का trade बढ़ाने के लिए आप recommendations दो क्या-क्या चीज़े करी जा सकती है सिर्फ income tax से सीमित नहीं है य recommendations देगा लेकिन आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं कि income tax and related laws जो है आपके black money से जो deal करते हैं उसके respect में उन्होंने क्या-क्या recommendations दी है अभी recently तो उन्होंने अपनी recommendations अभी just निकाली है जिन recommendations में उन्होंने क्या बताया है कि इंडिया का जो trade है वो boost कैसे करा जा सकता है त जिस पर आपने tax बचा रखा हो यानि कि अगर आपने कोई भी amount tax पूरा दे के इंडिया के बाहर investments कर रखी है उस पैसे को वापस लाने की बात नहीं होरी बात उस पैसे की हो रही है जिस पर आपने इंडिया में taxes evade करे और उस पैसे को छोपाने के लिए इंडिया के बाहर आपने स्टैश कर रखा है उसको इंडिया में लाइए खुझ से वॉलंटरी ली डिस्क्लोज करिए और जब आप करेंगे तो फिर हमारा फॉर्दर ड्यू कोर्स ओफ आक्षिन क्या होने वाला है देखिए पे 15% tax on the money brought यानि कि जितना भी आप पैसा लेके आयत आते हैं लिटस से कोई अस ऐसी कहता है मेरे 100 करोड रुपए इंडिया के बाद सुच जिलिंड में डिपॉसित हैं मैं डिक्लेयर कर रहा हूं यह मेरे हैं मैं इंडिया में लेकर आता हूं जैसी आप 100 करोड लेकर इंसान तो 15 करोड तो straight away आपको tax देना पड़ गया तो 85 करोड बचे अब लोगों के माइंड में question क्या उठके आया उन्हों ने कहा जो इंसान इंडिया में 100 करोड जेन्मनल तरीके से नॉर्मल टाइम पे disclose कर रहा था उसको roughly 30% and upwards का tax देना पड़ता है roughly 33 करोड के आसपास 34 करोड के आसपास tax दे चुका होगा यह इंसान जिसने पहले तो income time पे disclose नहीं करी थी फिर इंडिया के बाहर गल्द तरीकों से पहसा पहुचाया वह वापिस लेके आ रहा है आप सिर्फ 15% के रहे पे tax कर रहे हैं क्या यह ना इंसाफी नहीं है उन लोगों के साथ जिन्हों उन्हें genuinely time पेची जे disclose करी बिल्कुल अभी तक ऐसा लग रहा है लेकिन this is not the only thing that needs to be payable and that needs to be taken into consideration before considering की एमनेस्टी स्कीम आपके लिए कितनी वाइबल है या कितनी नहीं है 15% तो उन्होंने कहा tax देना पड़ेगा इसके ओपर कोई interest इस amount कुछ भी नहीं interest के साथ penalty जो लग सकती है income tax act के अंदर या फिर किसी और act के अंदर कुछ भी नहीं कोई interest नहीं कोई penalty नहीं लेकिन उन्होंने एक और condition propose करी उन्होंने कहा जितना भी पैसा लाते हो यानि की 100 crores in this particular example उसका 40 to 45% हम बोलेंगे आपको elephant bonds में invest करना ही पड़ेगा अब ये elephant bonds क्य है ये government के द्वारा issue करे गए bonds हैं जिनसे जितना भी पैसा collect होगा that will be invested in infrastructure projects in India यानि की इंडिया के अंदर infrastructure projects लेने के लिए उनको pursue करने के लिए जितना भी पैसे के requirement होती है वो ये elephant bonds के थू मीट करना चाह रहे हैं तो यहां पर वो कितना पैसा लाने की बात कर रहे हैं 35 lakh crores इतना पैसा अगर इंडिया में आ जाए वो कह रहे हैं इसका at least 40 to 50% आपको किस में invest करना पड़ेगा elephant bonds में जो की further कहां पर invest होगा infrastructure projects में तो roughly they are targeting 15 to 17 lakh crores to be invested into infrastructure projects just by way of this amnesty scheme तो 15 से 17 lakh करोड रुपे invest हो सकते हैं अगर लोग ढंग से disclose कर दे पैसा कैसे 15 से 17 lakh करोड तो elephant bonds में बाले हैं और उसके उपर से 15% of this 35 lakh crores वो government को tax की तरह मिल जाएगा जो वो जहां चाहे वहाँ invest कर सकती है और बाकी जितना पैसा बज गया वो assessi के हाथ में जरूर रहेगा लेकिन वो भी Indian economy में तो आ गया और उसकी वह फ्लो में आ जाएगा and the moment it comes into the flow of Indian economy हमारी GDP वो बढ़ करना चाह रहे हैं इसके benefits क्या होंगे assessi specific अगर हम देखें तो and government specific अगर देखें तो दोनों के लिए different benefits क्या है सबसे पहला benefit assessi के लिए black money becomes white and thus can be spent freely अभी आपका पैसा जिस भी country में पढ़ा है वो इंडिया की अगर आप economy की हिसाब से बात करें तो आपने इस पर tax evade कर रख पाएंगे हमेशा छुपा के रखेंगे एंड जहां पर आप freely इसको spend कर सकते थे luxurious lifestyle के लिए गाडियां घडियां घर वगएरा वगएरा जो भी चीज़ा आपको जिन भी चीज़ों का शॉक है आपके पास hundreds and thousands of crores है stashed abroad लेकिन आप use नहीं कर पा लें तो काफी सारे assesses को फा इस particular amount को invest कर सकते हैं because the moment it becomes white आप इसको कहीं भी spend करें there is no scrutiny or any adverse thing that can happen to you because of spending it point number three is free from the fear of prosecution penalties under various acts including foreign exchange black money and taxation laws this is very important क्यों आपको वो सिर्फ income tax act से immunity नहीं दे रहे है वो यह नहीं बोल रहे है कि इतना tax दे देना उसके बाद income tax act में आपसे हम कोई भी penalty interest नहीं लेंगे क्योंकि अगर वो सिर्फ इतना बोलते तो this scheme would have been a very big failure क्योंकि यह जो काम हुआ है इंडिया में पहले तो tax evade करना उसके बाद पैसे को इंडिया से बाहर ले जाना illegal route से फिर उसको वहां stash करके रखना इसमें सिर्फ income tax act contravene नहीं होता आपका multiple acts contravene हो जाते हैं जिनकी वज़े से multiple acts में penalties, prosecution वगएरा वगएरा लग सकती हैं तो assesses को सिर्फ income tax act से immunity नहीं चाहिए उन सारे acts से चाहिए जिनमें वो punish हो सकते हैं तो उन्होंने बुला सारे के सारे जो laws हैं सबसे आपको बचा देंगे प्रोवाइडिड आप 15% के rate पे tax दे दो और बाकी 40 to 45% amount जितना आपका है जितना भी आप पैसा लेके आ रहे हैं उसको आप elephant bonds में invest कर दो अच्छा एक और चीज़ हमने elephant bonds के अभी तक discuss नहीं करी इन elephant bonds में जब आप पैसा invest करेंगे bonds पे क्या interest आता है बिल्कुल आता है तो यह जो interest आएगा इसकी tax ability कैसे चलेगी normally जैसे की हर assessi के हाथ में चलती है वैसे ही चले कि जितना interest आ रहा है उस पे जितना भी interest rate tax rate आप प invest करा है उसका 75% tax की तरह आपको देना पड़े किसका interest का तो उन्होंने एक higher tax rate बता दिया for the interest that accrues or arises on these elephant bonds क्यों अगें यह sort of penalty है sort of punishment है क्यों क्योंकि आपने undisclosed money बाहर रखा था जिसकी वज़े से हम आपको same rate per tax नहीं करने वाले जिस पर हम बाकी सारे assessi को करते हैं जो कि genuinely honestly अपनी income को declare करते हैं तो यह भी आपको consideration में लेना पड़ेगा along with this 15% tax and then also you have to take into consideration the opportunity cost of this 40 to 45% of the money जो आप बहार से इंडिया में लेके जरूर आ रहे हैं लेकिन compulsorily यहाँ पर invest करवाया जा रहा है इसके अलावा आप कहीं पर invest करते हैं तो उससे जितनी income आती अब वो आप को नहीं आ पाएगी तो यह opportunity cost भी assesses consider करेंगे जरूर करेंगे यह वाले decision लेने से पहले कि amnesty scheme successful बनती है या नहीं बनती है finally मैंने चीज़ बताईए elephant bonds के बारे में the money will remain locked in in such bonds for a period of around 25 years यानि की 25 साल तक यह 40 to 45% जितना भी आपने पैसा invest कर रहा है elephant bonds में वो locked in रहेगा in these bonds क्यों infrastructure projects लिए जा रहे हैं इस पैसे से तो infrastructure जो projects होते हैं इन में अच्छा time लग जाता है let us say highways बनाने हैं आपको buildings बनानी है और कुछ infrastructure बनाना है it requires a lot of time and अगर आप expect करेंगी दो साल में मैं तो पैसे निकाल पाऊं तो दो साल में government का उस fund की utilization अच्छा से नहीं हो पाईगी तो इसलिए उन्होंने कहा 25 साल तक invest करके रखो जितना interest आना होगा हम बता देंगे इतना ही interest देंगे और उस पर भी higher rate of tax लगाएंगे कि आप पर actually कितनी penalty लग रही है कितना amount आपको देना पड़ेगा एक तरह से सरकार को चलिए वापस benefits पर आते हैं यह benefits हमने अभी तक discuss कर लिए कि आपको ना तो किसी act में prosecution होने वाली है ना penalty होने वाली है आपका सारा पैसा white बन जाएगा point D देखिए no need to hide income of future years also एक assessi है उसने let us say 2012 में ये काम शुरू करा 2012 में क्या काम शुरू करा उसने अपनी income conceal करनी शुरू कर दी और जितनी conceal करता था वो इंडिया के बाहर किसी भी country में stash करनी शुरू कर दी अब उसको 2016 आते आते लगा यार मेरी तो बहुत जादे income है मुझे ये काम करनी की जरूरत नहीं है क्यों मुझे रातों को नीन नहीं आरी इस चीज की वज़े से मेरे पास पैसा बहुत है लेकिन क्यूंकि मैं इस तरीके से इंडिया के बाहर भेज रहा हूं मेरे को हर दू in fact मैं आपको बना के देखाता हूं देखें ये ससी क्या कह रहा है कि यहां तक यह जो पीरिड है यानि कि आज से पहले मैंने इस पीरिड में तो कंसीलमेंट और ये पैसे को बाहर भेजने वाला काम करा ही है लेकिन आज से मैं चाहर हूं मैं पूरी जितनी भी मेरी income में कमा आता हूं वो पूरी की पूरी disclose करूं ताकि ये tension खतम हो बार-बार authorities से इस चीज़ पर लड़ने भिड़ने की लेकिन वो अभी भी नहीं कर सकता आज के बाद भी disclose क्योंकि अगर आज के बाद उसने disclose करना शुरू कर दिया कि कि मेरी actual income इतनी है तो फिर आपका पुराना case भी automatically department detect कर लेगा for example इस period में असेसी दिखा रहा था मेरी तो income है let us say 5 crores per annum लेकिन actually उसकी income थी 50 crores per annum तो वो daily मतलब हर साल 45-45 crores क्या बाहर invest कर रहा होगा किसी illegal route से ले जा रहा होगा बिल्कुल assets accumulate होते गई बहार यहां पर उसका दिमाग खराब हुआ उसने का कोई ज़रूद निया बहुत पैसे कमानू अब से मैं 50 करोड दिखाऊंगा जैसे ही तुमने 5 करोड का 50 करोड दिखा दिया यहां पर क्या department के कान खड़े हो जाएंगे कि एकदम से 50 करोड कहां से आ गए और अगर 50 करोड यहां पर आ गए तो यहां भी तो हो सकते हैं क्या आप scrutiny में आ सकते हो बिल्कुल इसलिए वो SSI in spite of coming to this fact कि भई मैं आज से proper income declare करना चाहरों वो नहीं कर पाएगा क्यूंकि जैसे ही कर देगा scrutiny में आ जागा पीछे लेकिन क्यूंकि अब यह amnesty scheme आ गई है अगर आप आज के बाद से सारी सही चीज़े करना चाहते हैं कर सकते हैं कैसे यहां तक जितनी भी wealth accumulate करी थी उसको white बना लो by way of this amnesty scheme and going forward proper अपनी 50 करोड पर income जितनी भी आपकी है वो declare करने लग जाओ दिक्कत नहीं आने वाली क्यों इस 50 करोड को देखके जो scrutinies period की हो सकती थी वो अब तो नहीं हो पाएगी क्योंकि आपने amnesty scheme में पूरी की पूरी अपनी wealth declare कर दी तो this is one of the other benefits जो assessi को होगा and finally मैंने एक last benefit लिख रखा है start earning some income on black money if the money was lying idle in foreign countries मैंने आपको बताया है इन elephant bonds पे interest मिलने वाला है जरूरी नहीं है कि आपने इस black money को जो बाहर इंडिया के बाहर जहां PGSB country में stash कर रखा था hold कर रखा था उस country में आप इस black money पे कुछ भी income कमा पा रहे थे हो सकता है in fact इस पैसे को बाहर hold करने के लिए आपको अपनी जेब से कुछ पैसे देने पड़ रहे हो कुछ गलत लोगों को कुछ commission देना पड़ रहे हो अब क्योंकि वो इंडिया में आ गया है माना की interest rate कम हो सकता है माना tax rate जादा है लेकिन फिर भी कुछ तो कमा रहे हो मैं कहरों धाई 3-4% कुछ भी amount कमा रहे हो तो ना कमाने से तो बेटर है वो भी आपकी wealth accumulate कर सकती है and this is one of the last benefits जो की हम इस वीडियो में discuss करने वाले हैं to the assesses जल्दी से बात करते हैं of some benefits that are available to the government from this particular scheme सबसे पहला tax collection by way of upfront 15% tax on money disclosed and brought to India जितना भी पैसा आप इंडिया में लेके आ रहे हैं उस पर 15% का सीधा सीधा तो tax collection मिल जाएगा government को उसके साथ साथ 75% tax on interest income earned from money invested in elephant bonds यानि कि अगर आप 100 करोड लेके आये थे तो हमने क्या बोला 100 करोड में से 40-45 करोड के बीच में आप elephant bonds में invest करोगे 25 साल तक जिस पर interest आएगा उस पर आप 75% के rate पर tax दोगे तो government को 15% तो upfront इस 100 करोड पर tax मिल गया उसके बाद ये जो आपने पैसे invest करे 42-45 करोड elephant bonds में उस पर interest income जो आपको दी जा रही है उस पर भी higher rate of tax मिल रहा है 75% के rate पर तो ये भी government को फायदा होगा क्या 75% tax लिग दिया मैंने second चीज being able to raise huge funds by way of elephant bonds at low rates आपको low interest rates पर ये bonds issue करके बहुत जादा पैसे मिल जाएंगे इंडिया की infrastructural needs के लिए जिसकी वज़े से आप 15-20 लाख करोड रुपे invest कर पाएंगे इंडिया में जो की इंडिया का ही पैसा है लेकिन इंडिया में वापे शायद आही नहीं पाता अगर ये amnesty scheme rollout नहीं करी जाती next is मैंने लिखी ability to track higher income of such individuals in the future also मैंने आपको यहाँ पर example दिया था assessi is dead तक क्या कर रहा था अपनी income को कम disclose कर रहा था और concealed income को बाहर stash कर रहा था जिस दिन आपने amnesty scheme में disclose कर दिया कि भाईसा मेरी 5 करोड की income नहीं थी हर साल की spirit में मेरी तो 50 करोड की थी और बाकी जो amount मैंने disclose नहीं कर रहा था वो Switzerland में पढ़ा हुआ है मैं ले आता हूँ उसका treatment क्या होगा वो मैंने आपको scheme में समझा दिया लेकिन क्या इस दिन के बाद से ये इनसान again ये claim कर सकता है कि मेरी हर साल की 5 करोड की income है नहीं आपने जब बता दिया यहां पर 50-50-50 थी तो amnesty scheme में आपने यहां तक का जो amount था उसका हिसाब तो दे दिया उसको तो clear कर दिया going forward tax department देखेगा कि आप 50 करोड की income दिखा रहे हैं अगर 50 से कम की दिखाएंगे आपका case scrutiny में आ जाएगा और department पूछेगा कि भाई साथ explain तो करो यहां पर 50 था दुबारे 5-10 पर कैसे आगे तो दुबारे tax evasion start कर दीगा तो इससे हो क्या रहे department को जिस दिन इस particular day पर MST scheme में पता चला कि पूराना इस इनसान ने कुछ ना कुछ concealment करी थी वो concealment going forward करनी बहुत मुश्किल हो जाएगी जिसकी वज़े से the department will be able to track higher income of such individuals in the future also इस date तक का चिथा तो पूरा कदम करी दिया उसके बाद वाला जो period है उसमें भी आप जादा tax collect कर पाएंगे तो future के लिए भी long term benefit के perspective से भी अच्छा है and final benefit the rupee will appreciate because of better forex reserves आपके जो forex reserves है वो increase हो जाएंगे क्यों इंडिया के बाहर जो आपने पैसा stash कर रखा है वो इंडियन rupees में नहीं होगा foreign exchange में होगा तो वो जब आप इंडिया में वापस लाते हैं इंडिया पास forex reserves बढ़ेंगे जिसकी वज़े से इंडियन rupee की value strong होगी international markets में and this is one of those major benefits जो government हमेशा चाहती है उसको मिले तो हमने benefits discuss कर लिए finally एक बार बात करते हैं कि ये जो scheme है क्या किसी और country ने भी apply करी है आज तक और अगर apply करी है तो क्या वो उन countries में successful हुई है या नहीं हुई है और ये discussion हम क्यों कर रहे हैं हम बस समझना चाहरे है कि अगर किसी और country ने apply already कर रखी है तो उससे हमें एक example मिल सकता है कि क्या ये हमारी country में भी successful scheme हो सकती है उतनी जितनी government सोच रही है या again ये failure हो सकती है like some of the other schemes जो कि government ने निकाली है तो आप देखेंगे Indonesia का मैंने आप example दे रखा है year 2016 में Indonesia ने भी ऐसी ही एक tax amnesty scheme निकाली थी जिसके अंदर उनको कितने पैसे recover हो गए थे 26 lakh crores 26 lakh crores की collection हो गई थी उनको तो it was pretty successful और मज़ी की बात half of GDP of India यानि कि उस time पे 2016 में Indonesia की जितनी भी GDP थी वो इंडिया की आधी भी नहीं थी और वो होने के बावजूद उन्होंने 26 lakh crore की recovery कर ली थी 26 lakh crore का black money जो Indonesians ने बाहर stash कर रखा था वो उनको वापस मिल गया था by way of their amnesty scheme तो क्या इंडिया के लिए इंडिया की amnesty scheme है जो propose करी जा रही है निकालने के लिए it is much more stringent than the one rolled out by Indonesia in 2016 यानि कि इंडोनेशा ने जो 2016 में निकाली थी amnesty scheme जो इतनी successful हो गई थी वो इंडिया से काफी कम stringent थी उस पे tax rates कम थे foundations कम थी कि तोने time तक आपको invest करना ही पड़ेगा inboards में करना पड़ेगा बगएरा बगएरा इन तरीकों से वो थोड़ी कम stringent थी इंडिया से इंडिया की काफी जादा stringent है लेकिन फिर भी अगर इसको properly और structured manner के अंदर rollout करा जाए इंडिया वाली amnesty scheme को तो फिर भी एस successful बन सकती है अब आप as a professional मुझे बताईए comment करके कि आपके हिसाब से ये scheme आपको कितनी effective लगती है क्या आपको लगता है कि government 35 lakh crores या उसके आसपस की कोई भी figure इंडिया में वाप्रस ला पाईगी या फिर आपको लगता है इसमें कोई flaws हैं जो की cure करे जा सकते हैं by way of your suggestions अब वो भी लिखके बताईए because this scheme अगर मैं scheme की बाद करू तो ये finalization stage पे भी नहीं है और ये initial stage पे भी नहीं है कि अब इस पे discussions चालू ही हुई है 2018 में committee form कर दी गई थी अभी उनकी recommendations आ गई है तो इस समवाट close to the finalization stage पर आपकी जो recommendations होंगी I'm sure they would also contribute to how the government rolls out this scheme I think we as tax professionals should be aware of all these things that are happening in the market right now ताकि हम अपने clients को insideी चीजों से aware करवा पाएं और अगर उन्होंने कोई गलाची से कर रखी हैं तो उनको सही वे दिखा के सही recommendations दे के इंडिया की growth में contribute कर पाएं मिल ते ने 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 वीडियों, बाइब बाइ